हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Reena Real Life में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे और खुश होंगे। तो यहाँ मैं तोड़ रही हूँ नेनुआ का फूल, जिसे तोरई भी कहते हैं, तोरई का फूल है ये। तो ये मैं तोड़ रही हूँ क्योंकि हमारे यहाँ ये काफ़ी सारे हुए हैं और रोज़ खिलते हैं और बहुत सारे खिलते हैं। तो खिले खिले ये फूल हैं काफ़ी सारे, मतलब येलो येलो कलर के, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो मैं इन्हें तोड़ रही हूँ। जितने भी खिले खिले फूल थे सारे मैंने यहाँ पे तोड़ लिए हैं और काफ़ी सारा था ये। और नेनुआ का जो हमारा बेल है वो काफ़ी फैला हुआ है चारों तरफ, तो बहुत सारे फूल मुझे मिल गए थे और मैं चुन चुन के अच्छे अच्छे फूल तोड़ रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि कुछ फूलों में ऐसे है कि चींटियाँ लग गई है, क्योंकि फूल में थोड़ा सा मीठा होता है, शहद होता है, इस वजह से चींटियाँ यहाँ पे आ जाती है। तो जो साफ साफ फूल थे जिसमें चींटियाँ नहीं थी वो मैं तोड़ रही हूँ यहाँ पे। तो इसके आज हम बनाएंगे पकोड़े, जो कि काफ़ी अच्छे बनते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए मैंने इतने सारे फूल यहाँ पे तोड़ लिए हैं और इसे धो के अच्छी तरह से मैंने सुखा लिया था। और सुखाने के बाद हम इसे देखिए इस तरह से इसकी पंखुड़ियाँ इस तरह से तोड़ लेंगे। और तोड़ने में ज़्यादा परेशानी नहीं होती है, इसे बस आप हाथ से थोड़ा सा जोर लगाइए तो ये आराम से टूट जाते हैं। बस इसके हमें पंखुड़ियाँ निकालनी है फूल के, और ये जो इसका बीच वाला पार्ट है ना, इसका हमें यूज नहीं करना है। तो इस तरह से देखिए मैंने सारे फूल की पंखुड़ियाँ निकाल ली है और साफ कर लिया है बहुत अच्छी तरह। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर आ, ये थोड़ा सा चावल है, एक चम्मच के करीब मैंने चावल लिया है। ये कच्चे चावल हैं जो खाने में यूज किए जाते हैं। तो ये मैंने लिया है, इससे लहसुन और अदरक हरी मिर्च के साथ मैंने पीस लिया है, इसका पेस्ट बना लिया है। और पेस्ट बनाने के बाद देखिए ये इस तरह का तैयार हुआ है। तो हम इसे फूल की पंखुड़ियों के ऊपर डाल देंगे। फिर हम डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा बेसन डालेंगे। बेसन हमें ज़्यादा यूज नहीं करना है, दो चम्मच के करीब हम यहाँ पे बेसन लेंगे। बस हमें यहाँ पे फूल को मतलब बाइंड करने के लिए बेसन की ज़रूरत है। तो ये मैंने ले लिया है दो चम्मच बेसन और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। जैसे पकोड़े बनाते हैं ना, उस तरह का हम यहाँ पे घोल तैयार कर लेंगे। तो फूल में काफ़ी मतलब पानी होता है, इसे जब मसल मसलेंगे तो इसमें पानी निकल जाता है। तो हम इसमें पानी का यूज नहीं करेंगे, ये बिना पानी के ही अच्छी तरह से इस तरह से घुल मिल जाएगा। तो ये मैंने इसे मसल कर अच्छी तरह से मिला लिया है। देखिए जैसे हम पकोड़े बनाते हैं ना उस तरह से। तो मुझे थोड़ा सा गीला लग रहा था तो मैंने एक चम्मच, एक चम्मच नहीं आधा चम्मच के करीब और बेसन डाल दिया है। और ये देखिए कुछ इस तरह का ये तैयार हुआ है घोल। और इसके बाद मैंने यहाँ पे तेल गरम किया है, सरसों का तेल गरम किया है मैंने। सरसों का तेल में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो कोई और तेल यूज कर सकते हैं। फिर हम यहाँ पे पकोड़े के शेप देकर इसे एक एक करके डालते जाएंगे गरम तेल में और ये हमारे पकोड़े तलना शुरू करेंगे इस तरह से। तो ये देखिए, एक बार में जितना भी आया मैंने डाल दिया है और ये जब एक तरफ से अच्छी तरह से पक जाए तो हम इसे धीरे धीरे पलट देंगे इस तरह से, किसी पलटन से पलट देंगे और दोनों तरफ से इसे अच्छा क्रिस्पी होने तक सिकाई करेंगे इसकी। तो इसमें जो हमने चावल का यूज किया है, कच्चे चावल का, उसमें उससे ये बहुत क्रिस्पी बनता है, बहुत ही टेस्टी भी बनता है, मतलब इसमें टेस्ट इसका बढ़ जाता है। तो आप इसे कच्चे चावल के साथ ही बनाएं तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। आप अपने घर में इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि मुझे आगे मोटिवेशन मिलता रहे इसी तरह से काम करने का। तो ये देखिए हमारे पकोड़े बिल्कुल क्रिस्पी से ब्राउन से हो गए हैं। तो अब हम इसे उतार लेंगे और ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। ये देखिए, इसे हम थोड़ा सा हॉट करेंगे ताकि इसका सारा तेल निकल जाए और हम इसे निकाल लेंगे। तो हमारे जो नेनुआ के फूल हैं उसके पकोड़े बनकर तैयार हैं। आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे हम चावल के साथ खाते हैं, दाल चावल के साथ। तो आप भी चाहे तो चटनी के साथ खा सकते हैं, सॉस के साथ खा सकते हैं या फिर दाल चावल के साथ। तो ये मस्त, मतलब बहुत ही अच्छा लगता है। तो बाकी जो बचे हुए थे उसे भी मैंने इसी तरह से डाल दिया है और हम इसे तल लेंगे इस तरह से, जैसे हमने पहली बार तला ना उसी तरह से तल लेंगे इसे भी। तो ये देखिए हमारे पकोड़े बनकर रेडी हैं, बिल्कुल एकदम क्रिस्पी से, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब से बनकर तैयार हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन लोगों ने नहीं किया है प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा और मेरा सपोर्ट बनाए रखिएगा।